हाई फ्रैंस मैं एड़ोकेट विनाश नदन सर्मा दोस्तो राज्य का एक आदेश पारित होता है कि सभी गधूं को एरिस्ट कर लिया जाए तो एक घोड़ा इस आदेश को जानने के बाद भाग रहा होता है पुलिस की नजर उसका पीछा पुलिस करती है उसे पकरती है और पूछती है कि तुम क्यों भाग रहे थे घोड़े ने कहा कि ये फर्मान जारी हुआ है कि सभी गधूं को गिरफतार कर लिया जाए तो पुलिस कहती है कि तुम घोडे हो तुम्हें भागने की जरूरत क्या है ये फर्मान तो गधूं के लिए जारी हुए है घोडा कहता है कि सर आप मुझे एरिस्ट कर लोगे और जब ये केस कोट तक पहुँच जाएगा तो मुझे दस साल लग जाएंगे ये साबित करने में कि मैं गधा नहीं घोडा हूँ दोस्तो केस लड़ते हुए सालों लग जाते हैं अपनी चीजों को प्रूफ करने के लिए आप सच को सच साबित करने के लिए दस साल का वक्त चला जाएगा पहली बार मुझे भी एक assignment मिला दोस्तो मा बेटे की लड़ाई थी प्रोपर्टी की लड़ाई थी मुझे बोला गया कि कोट में वो मिलेंगे पहली पार वो मुलाकात होनी थी और केस में मामला आगे बढ़ना था मुझे कोट में आपियर होना था मैं पहुचा कोट दोस्त से मिलवाओ वो कहने लगे मैं ही बेटा हूँ मैंने बोला आप तो काफी उम्र दराज व्यक्ति दिख रहे हो वो कहते हैं सर ये बाल मेरे कोट में केस लड़ते लड़ते सफेद हो गये अभी हाल में सुप्रिम कोट ने अजीज आकर ये कह दिया कि अगर परिस्थितियां इसी होंगी जिसमें हस्बेंड और वाइफ काफी समय तक अलग हैं उनके बीच केस चल रहा है डिवोर्स की प्रकिरिया चल रही है और ऐसे मामले लंबित हैं तो उनको दूसरी साधी कर लेने का भी अधिकार होगा 21 सदी में भी 21 साल बीच चुके हैं दोस्तों और आज भी अदालत की गती उसी पुराने जमाने की तरह है आज भी कोट की प्रकिरिया उतनी ही धीरे चल रही है निरने पे पहुँचने में ऐसा युग बीत जाता है दोस्तों इनसान जवान इनसान बुड़ा हो जाता है और कब नयाएं नहीं मिलते उसके बाल सफेद हो जाते हैं दोस्तों कुछ वकील साहब यह कहते हैं कि वकालत करने में बालों में सफेदी जल्दी आ जाती है इतने ज़्यादा लोगों की समस्याएं उनको सौल्व करने में जद्दो जहद करनी होती है कि वकील भी काफी ठक जा करतें दोस्तों लोगों की आकांच्छाएं उनकी महत्वाकांच्छाएं बहुत बढ़ चुकी हैं उनको न्याय चाहिए होता है वो जल्दी कारवाई चाहते हैं लेकिन हर मामले में बहुत ही दिक्कत है मैं ऐसे ही मामले को बताऊं कि एक पुरुस जो अपनी पत्नी के खिला अफ तलाक का केस फाइल करता है उसके दो बच्चे हैं दोनों बेटेओं को वो अपने पास रख लेता है पत्नी परिशान है दोस्तों वो उसने डिवोर्स के केस का विरोध किया वहां अपनी बातों को उसने रखने की कोसिस की और फाइनली ये डिवोर्स डिसमिस हो जाता फिर भी husband पत्नी को रखने को राजी नहीं है दोस्तों पत्नी अब फिर domestic violence में residence order के लिए चली गई बच्चे पती के पास हैं न्याय कहा है दिवोर्स पती का खारिज होने के बाद भी पत्नी को उसके पास रखने के आदेस होने चाहिए थे जो किसी भी प्रावधान में नहीं हो रहे हैं दोस्तों कोट की प्रकिरिया में ये निर्मय नहीं आ रहे हैं तो दिवोर्स का केस पती हार जाता है फिर भी उसे नुकसान नहीं होता पत्नी फिर भी दर-दर की ठोकर खा रही होती है अपने बच्चों के पास नहीं जा सकती ये है अदालत की परतमान आज जहां 21 सदी में 2021 का वर्स आ चुका है साल चल रहा है दोस्तों हर तरफ मॉल और नय निर्मान हैं दुनिया चमक रही है वहीं कोट आज भी जर जर है धूल फांकने वाली जो बात कही जाती है कि आदालत में धूल फांकना होता है आज भी कोट में वही धूल फाक्ती फाइले हैं, आज भी अदालत में उसके आसपास मौल खड़े हैं और अदालत की बिल्डिंग जरजर है दोस्तों